वेलो, फेरिंड वैक कोने नियुट्ड दिया है, यह ंगोव से लेल पवीन कैसे वोग मीं, कनेछे शाहा है पडक आप विति में यांटबस वद दर्चेत अजी देक्राव, व हैं अगर सुर्ड कोड़ें होगरных ऐरें समें को मगाई आप सकते हैं थोड़ा समय है आपको दिखा दूँ आपको देखा दूँ पीची में एक पार बला यह वाला जो आएपी इम आप आप पीजिए जो इसकी ओर्टरियूट के आप एपम खराबता है इसी विज़े से अगर आपके सामने यह दिक्कत आती है इसको कैसे चेक कर सकते हैं तो मैं उसके आपको क्लिर कर दूगा कि आपको क्या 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 चेक करना तो से पहले क्या है मैं पीजिए थोड़ा साइट लेता है अब बताता हूं आपको ठीक है क्लीर तरी की सुनना जाइए क्लीर तरी की समझे समझ आज आज udah तो सबसे पहले जिफक्त होती है slipped हो देchan को के आपके चाहिkami ना ail प Philippe जहतना चाहिए पीले न Pode नहीं चोटला होता हैर आछिए रिपनेट मातीशी पूलिंग रिप AC गोड़ यहां पे जो है PC थोड़ा साइड प्राइट यह को लिखा है ACS और यह जो एस वाइर है यह जो वाइर है वो सिंग्नल वाइर है मतलब कम्मिनिकेशन वाइर सा यह वाला CP वाइर है जो के एंडॉर की PC भी तीन वड़ के बाद सप्लाइब और करती है तो यहां तो उमीद है किलियर हो गया तो उसके बाद जो चेक करना है अगर आपका और्ट्रिन्ट नहीं होता है तो जाहिट सी बात इसके कैश्टर बेकार मुझाला कैश्टर फट जाते हैं यह फूल जाते हैं तब यह दिक्कत आती है फिर आपके रिले वगएर हम दिक्कत अगर आपके बगल जाता है तो इसके बाद अगर आपका अवाज करके बंद होता समय क्या दिक्कत होती है तो इस कंडिशन के होता है अगर आपकी रेफरेजेंट बहुत जाधा है मतलब कि गयाज और है तो इस कंडिशन आपका कंप्रेसर जो होता है बंद हो जाता है क्योंकि हाइप प्रेसर होता है तो इसमें एक सेंसर होता है और पूर एक डिचुछ आति सैंसर होता है कभी इन से टेस्टिंग करते हैं आगर हैं और श् सुरुछ का सबक सेसे टेस्टिंग करें है अगर सब्सक्ताइब लगा होता है तुछी में टीसी होता है किसी में आपके लिखना है सब्सक्राइब कुछ इंब०्ट और सब्सक्राइब आपके यह विद्धेया क्वेशनाटा यह दोनों पे फैन मोटर वरक करता है तो आप श्टीकर पर देख सकते हैं वनना आप यहां PCV पर आप देख रहे हैं LHN मतलब कमें लाइन नीटल यहांपे और यह हाई यह फैन और यह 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 जुए एसी फैन लिखा है यहांपर बाकि इसका वांकि दिखा दिए यह ऑगार यहींट नहीं होता है जो बाइट बाइट लुकेट होथा अगर वो नहीं होता है तब यहां को अपको बताऊंगा यह वोटो पो होता है हमारा मीटर वाकि इसमें आप बैलू सो करेंगे किलोओम कितने आ रहे हैं इसनसर से कर सकते हैं कि इस आट क्लो अम इस तरीके से और इसनसर का अगा धिर आब आपका क्राब होगा तो अबहुआ कि आपका किलोओम byलक Brid parfait सillon नहीं होंगे और अगर बहुत ज्यादा सो हुए है इस कंडिशन में आपका सेंसर अंदर से 80 अपको सौत होता है अगर अृ कंप्रिशर अगर शागर तो और क्या रिजियों दो आगए बोल्टेस अब बहुत जाद हो ने बोल्टेस बहुत जाद काम आ रहे हैं मालो 80 वोल्टेस नंबे बोल्टेस आ रहे हैं तो इस कंडिश में आपका कंप्रिसर और नहीं हो वह भी मैं आपको चेक करके दिखा हूं वड़ उससे पहले यह जो ठीजां सेंसर कंडर चेला के बहार यह ज tätä हुंने ऑ पर न्यूंसर चेली सोति हे यह दूबलकत में दिखाता हूं क्या है यहें दिखाता हूं पहूं पहुत है यह पर यह जो यह ऑलो बीक्रेससी घा से थो यह यह वाला जो बाइर हमारा फैस्ति लाइन है और यह वाला जो वायर है वो न्यूटल है यह वाला जो वायर है हमारा कम्मुनिकेशन सेम लूजिंग नहीं रहना चाहिए अच्छे से टाइट हो जाना चाहिए सिंबल में लग जाना जाना चाहिए जिसकी दिक्कत ना है वाकि यहां पर मैं आपको बोल्ड चेक करते हुआ पहले आपको यह दिखाऊंगा कि अगर इंडर तो पीसी वी नहीं होती है तो आप उसको कैसे किलिर कर सकते हैं तो अभी कि हमने पीसी च्टॉल कर दी बाकी जो है मैं इसका मतलब इसको आपको दिखाता हूं और उससे पहले जो है अगर रेफ्रेजेंट कम भी होगी इसमें फिर भी आपका जो आपको आपको दिखाता हूं कि यह ओन होता है यह फिर नहीं ठीक है और बागी सारे अरो को दिखा दू यहां पर इससे कि आप अच्छे से स्क्टैप्चर भी कर सक सकते हैं मैं थोड़ा सा खोल करके रखता हूं इससे किया केरियर के जितने भी एर कोड़ है वह आपको अच्छे समझ जा जाएंगे तो आप इसको जरूर देख ले और इसको सेफ भी कर लें कैप्चर कर लें एक पिक वह सेफ ली इपने पास रख लिए यहां पर कहां इस तरगी से वोल्टेज चेक कर सकते हैं लाइन नूटल आप देख रहे हैं यहां पर कहां लाइन नूटल 220-230 AC वोल्ट आना चाहिए तो यहां तक ठीक है उसके बाद जो है अगर इंडोर की पीसी खराब होगी आपको बताऊंगा कंप्रेसर इसका ओन हो यहां तक इस तरगी से आपको वोल्ट चेक करने ठीक लाइन नूटल अभी किया कंप्रेसर ओन हो गया इसकी रिटन एकदम अच्छे से आ रही है मदर रिटन जो है अच्छे से आ रही है कोई दिक्क्र नहीं है आप बे कूलिंग कर रहा है और इसका जो कंप्रेसर वो ओन ह हो गया है फैन मोटर भी ओन हो गया हम देख रहे हैं हमने निव पीसी भी स्टॉल की ती उसके बाद इसकी यह रिटन है रिटन भी आ रही है प्रोपर कोई दिक्कर नहीं फैन भी एकदम अच्छे से चल आ है हीटिंग ओट कर रहा है और बाकि अगर आपकी इंडोर की पीस कोड़ा सेट कर नहीं से आप अच्छे से नजर आ जाए कहां किया जाए है कि जो है कि मैं यहां पर रखता हूं मीटर ठीक है मीटर जो है यहां पर रखके तो यहां पर दिखाता हूं इंडोर की पीसी वी और पूट कर रहे हैं उसके बाद क्या है आपने जैसे कि यहां पर लगाया है आप देखे रहे हैं न्यूटल और एस पर है यह और बाकि इसके जो वोल्टेश है वह एकदम स्टेवल है अगर यह आप उसमें मालदा अपन डॉन होते हैं वोल्टेश उ एकदम बार आपकी स्टेष आपने इंडोर नीमी या नहीं नहीं हो रहे है तो इस अगर कि पीसी वीición सफ्थार कि रहे हैं अगर इसे ऑलट नहीं कर रहे है अगर आपके स्टेवल बोल्टेश नहीं रुकूटते हैं अपने अपने यूटल से कम्यूं से एक बारने वायर नेटल और कम्म्निकेशन पर आपने नुप रखेंगे यहां पर रखेंगे आपके इंडूर की पीचीव यहांथ और फिर फिर प्रक्राब है यह दिक्कत आती है वापस में अगर outdoor की PCB आपके लिए करना है तो यहाँ पर क्या है voltage अप्रेंड डॉन होना चाहिए दोनों on off होना चाहिए तो इस condition में आपका दोनों PCB ऑके कोई दिक्कत नहीं अब में नाइननीटल मतलब मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ यहाँ पर कहा है दोसे वी से दोसे तीस AC आना चाहिए लाइन न्यूटल पर क्या वहाँ प्रखेंगे तो यहाँ पर कहा है लाइन न्यूटल मैंने इसको लगा दिए यहाँ देख रहे हैं आप एसी बोल्ट आ रहे हैं दोसो पच्चिस तक तो इस तरी किसे आप किलियर कर सकते हैं कि आपके इंडोर की भराफ है और दोर की भराफ है तो फ्रेंड्स यहां तक आप तो समझ जागे हो अगर बीडियो पसंदे बीडियो को लाइक कर तो चैनल पर नीज इट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो टैंकियो फॉर वाचिंग